हलो दोस्तों आप सभी का स्वागत हुए एक मिस्सा टेग मेंटेर्स हम लोग जिस येर के उपर बात करने वाले हैं दो सेयरों के उपर साथ में अफडेट लेने वाले हैं इंडियान ओवर सीज बैंक और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया दोनों ही सेम प्राइज एक्षन के करेंगे और जो लेटेस्ट चल रही है क्योंकि दोनों की न्यूज दोनों से रिलेटट एक इन्यूज है तो इसलिए मैं सोचा कि दोनों को साथ में डिस्कस कर लेते हैं जिससे की दोनों पर संपूर्ण रूप से बात हो पाएगी तो वीडियो सुरू से अंतिक सबसे पहले हम लोग उसके पर सबसे ने बात कहाँ आप मिल जाएगा सबसे पहले आइओ बारे में बताूँ आपको तो अब लोग ने इसकी रैली पकड़ लिया था 19 रूपे 30 पैसे पे और अभी यह जो सियर है वो 26 रूपीज 45 पैसे के आसपास बनके चल रहा है अच्छी खासी कंडिसन है तो अभी भी देखे मौका तो मैंने आप लोगों को बीजिए जब 21 रूपीज 85 पैसे पे था तब भी लेने को बोला जब 19 रूपीज 30 पैसे पे था तब भी बोला कि आप इसमें एंट्री ले ले लिजे एक टाइम आएगा जब यह एंट्री लेवल से निकल जाएगा तब प्रॉफिट बोकिंग वाले पोजिशन में अगर आप एंट्री लेंगे तो फसने वाला काम करेंगे देखिए हर कोई सेयर ऐसा ही है एक हर कोई सेयर बुरा भी है हर कोई सेयर अच्छा है बस आपका एंट्री लेबल डिपेंड करता है कि आप उसको अच्छे पे खरीदे हैं या आप उसको बुरे पे खरीदे हैं तो देखिए यही सेम चीज है अभी ऐसे जोन से अगर यह ज पर पर बाई करेंगे तो फिर तो डाउन पॉल के लिए आपको ही बस आपको ही वेट करना पड़ेगा तो अभी देखते हैं कैसी करें चल दिया है और सेंट्रल बैंक का भी सेंटरा रुपए पंचानवे पैसे तो इसको मैंने काफी लंबे टाइम से डिसकस नहीं किया पर हा वापस से इसको हम लोग अभी डिसकस करने वाले हैं कैसा चल रहा है तो यह हो गया प्राइज इसन पर कोई इतना दिक्कत नहीं है देखें दोनों ही यह भी 6.65% मूव किया है और सेंट्रल बैंक आफ इंडिया की बात करें तो उसमें भी जो मूमेंट है वह भी 26.30 की मूम दोसते हैं इसकी देखें पानेसल कंडिशन को तो इंडियन पहले आयोबी पर बात कर लेते हैं इंडियन ओवर सी बैंक पर तो इसकी मार्केट कैपिल देखें काफी अच्छी है इसकी मार्केट कैपिल बहुत बढ़ी आ जाती है 49 करोन के करीब है और सेंट्रल बैक की इतना कुछ दिक्कत देने वारी चीज नहीं है बले ही क्योंकि मार्केट कैपिल अल्रेडी काफी बढ़ी है 22,000 भी काफी अच्छी मार्केट कैपिल आ जाती है बुक वैल्यू की बात करते हैं तो ओवर सीज की देखें एट रूपीस 55 पैसे है दोनों ही डिप्रेंट बैं पर रैली देखें बहुत तगड़ी बनी हुई है तो में जीज वही आ जाता है कि चार्ट एक्षन कैसा दिखाई दे रहा है अभी करेंटली वही ज्यादा मैटर करता है इसका देखें आयो भी आ जाता है दूसरे नंबर पर यह आ जाता है सेंट्रल बैंक जो है एट नंब मतलब इयर वाइज अगर कौटरली प्रॉफिट देखी जाए तो इसकी जो है 286 परसेंट बढ़ी है और सेंट्रल बैंक की देखी जाए तो 14.9 परसेंट और सेल का भी करें अगर लेटेस्ट कौटर की तो उसमें 4000 की सेल आई थी इसमें देखें सेल के नंबर जो सेंट्रल का तो यहां पर नेगटीम में सेल रही है और इसकी और उससे भी ज्यादा नेगटीम में रही है बाकी आरो सी की बात करें तो नौर्मस आ जाता है 4.87 इसका 3.87 तो 1 कम है इस इसाब से दोनों इस बैंक देखिए आपको अगर ज्यादा अच्छे तरफ जाना है तो वो आयो आपको बताता हूं तो देखिए दोनों का ही जो न्यूज आया है यहां पर आयो भी और सेंट्रल बैंक दोनों एक साथ नहीं है और इसका कुछ इंदम ऐसा कंपॉर्म नहीं है पर हाँ इसमें बता जा रहा है कि गवर्मेंट जो है सेल कर सकती है अपना 51% इंट्रेस्ट इ ठीक है और इसका भी देखें सोर्स क्या है cnbc अवाज बिल्कुल भरोसा नहीं करता मैं इनके चैनल पर ठीक है तो यह न्यूज है और यहां पर लिख भी रखा है इन लोगोंने कि कोई ऐसी गारेंटी एक कोई है नहीं ठीक है तो यही न्यूज था ऐसा कुछ है पर जिस इन यूज बैंक की बात करूँ तो उसमें भी आपको देखे तीन लगाता सेलिग आई फिर दो लगातार बढ़ाई है बाइंग आई सेम उसी तफारीकिश से चैनल बैक में भी तीन लगाता सेलिंग उसके लगातार दो बाइंग तो सेम एप्रेटर वाला है तो यहीं क्योंकि कम प्राइस के हैं तो रहता ही है ज्यादा और रिवर्ड भी अच्छा रहता है पर हाँ आपको एंट्री जो लेवल है वह बहुत अच्छा होना चाहिए इन सेरों में तो अभी आपको कहांपे बाई करना चाहिए दोनों के लिए लगबग सेम टाइप की ही पोजिश ले सकते हैं थोड़ा सा प्रॉपिश तक थोड़ा सा ओपर रेश्टेंस लेवल है और इसकी अगर बात करें आयोबी सी की तो इसने तो पहले ही आईवी की बात करें तो इसने तो आल्रेडी देख कर रखा है तो इसमें जो आप टार्गेट दिख रहा है वो थर्टी कर रहे हैं तो आपको मैं कहूंगा कि इसका जो यह 27 रुपीज वाला लेबल है इसके उपर फ्लोजिंग देता है तभी आप इसको 30 रुपीज तक का टार्गेट लेके चलिए अगर आपका लॉंग भी हो है तो दोनों ही प्राविटाइज होने के बाद प्रॉफिट पे वही में ज्यादा बहतर है आरो सी भी इसका ठीक ठाक है फेस वैलू भी टैन है क्यों क्यू प्रॉफिट भी बहतर है सेल भी हंड़र परसेंट 110 परसेंट पिछले बारे महिने की बहतर है हाई पर आल टाइम हाई प्राइस देखिए तो 229 में सेंट्रल बैंक का दिखा जाए तो सेम इसका भी कुछ इसी हिसाब से इसकी भी कंडिशन है देखे 219 तक इसका हॉल टाइम आई है प्रॉमोर्टर की होलिंग 89.8 परसेंट है इसका रोई इतना बहतर नहीं रहा है फेस वैलू टेन रही है इसकी देखिए नेगटिब में नंबर थे पर सेल जो प्रॉफॉर्म प्रॉफॉर्मेंस में ठीक दिख रहा है पर बुक वैल्यू की बात करें तो उससे सेंट्रल बैंक भी आ जाता है तो अगर एक चुनना हो तो आयो भी ज्यादा मुझे अभी ठीक लग रहा है दोनों ही बहतर प्रॉफॉर्म कर रहे हैं आप इसमें से दोनों में जिसमें अ कर दो कर दो कर दो कर दो